Hello guys, welcome back to my channel. आज जो है हम नेक्स्ट टॉपिक करने जा रहे हैं ट्रेनिंग चैप्टर का। हमने नेक्स्ट टॉपिक जो था मेथड ऑफ ट्रेनिंग से स्टार्ट किया था, तो वर्कर्स के लिए जो मेथड्स थे वो हमने कंप्लीट कर लिए थे पिछले वीडियो में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो आज हम जो ट्रेनिंग मेथड्स करने वाले हैं वो करने वाले हैं मैनेजरियल एग्जीक्यूटिव्स के। अब मैनेजरियल एग्जीक्यूटिव्स के लिए अलग अलग ट्रेनिंग मेथड्स हैं। जो टॉप मेथड्स हैं वो हैं टेन मेथड्स हैं। तो पहला मेथड जो है वो है job rotation committee. Job rotation committee में क्या होता है कि इस मेथड के अंदर जो मैनेजर है वो अलग अलग डिफरेंट तरह की जॉब्स के ऊपर उनको ट्रेनिंग देता है। मान लो एक एम्प्लॉय है, अगर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, डिफरेंट जॉब्स हैं, उनके लिए अलग अलग तरीके की ट्रेनिंग्स होंगी, तो हर एक पर्सन को, हर एक एम्प्लॉय को वो अलग अलग काम सिखाएगा। ठीक है, मान लीजिए कि एक एम्प्लॉय था, उसको प्रोडक्शन का काम भी सिखा देगा, उसको एचआर का काम भी सिखा देगा, उसको सेल डिपार्टमेंट का भी सिखा देगा, यानी इस तरह से सारा काम सिखा देगा। कैसे सिखाएगा? वो उसकी जॉब को रोटेट करता रहेगा कि अब आपने प्रोडक्शन का काम कर लिया, थोड़े टाइम बाद उसको सेल की काम के लिए भेज देंगे। तो इससे क्या होता है कि जो एम्प्लॉय होते हैं वो प्रैक्टिकल नॉलेज तो साथ साथ गेन करते ही हैं, क्योंकि उनको उसी काम में दोबारा से डिफरेंट काम में भेजा जा रहा है, तो उनसे उस काम के लिए जो नॉलेज होती है वो प्रैक्टिकल होती है, वहाँ पर वो काम एक्चुअल में काम कर रहे हैं। और दूसरा ये होता है कि उनको अलग अलग तरीके की जॉब्स को करने का मौका मिल जाता है। तो यहाँ पर जो एफिशिएंट मैनेजर्स होते हैं वो they get opportunity for development under this method. इससे क्या होता है कि उनके मेथड जो, इस मेथड से जो डेवलपमेंट होती है वो भी हो जाती है मैनेजर्स की भी, क्योंकि यहाँ पर मैनेजर क्या करते हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट में मैनेजर बन जाते हैं जाके। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर है मैनेजर, मान लीजिए ये मैनेजर जो है वो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट से रिलेटेड था। ठीक है, अब इसको थोड़े टाइम बाद, कुछ टाइम पीरियड के बाद इसको कहा कि अब आप सेल संभालो, फिर वो सेल डिपार्टमेंट संभालेगा। फिर उसको कहा कि आप एचआर डिपार्टमेंट को संभालो, फिर वो एचआर डिपार्टमेंट को संभालेगा। फिर उसको कहा कि आप जो है एडवर्टाइजिंग डिपार्टमेंट को भी संभाल लो। ठीक है, अब ये क्या पता जो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, लार्ज ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, उनके लिए एडवर्टाइजमेंट या हम कह सकते हैं जो प्रमोशन का डिपार्टमेंट होता है वो अलग होता है सेल से, जबकि ये सेल का ही पार्ट होता है, लेकिन कई बार अलग कर देते हैं क्योंकि बहुत लार्ज ऑर्गेनाइजेशंस हैं तो उनकी सेल की प्रोसीडिंग्स अलग हो जाती हैं और इनकी प्रोसीडिंग्स अलग हो जाती हैं। ठीक है, अब उनको क्या हुआ, प्रोडक्शन का काम तो आते ही था, साथ साथ उन्होंने सेल का काम भी सीख लिया, एचआर डिपार्टमेंट का भी सीख लिया और एडवर्टीजमेंट का काम भी सीख लिया। ठीक है, तो इससे ये फ़ायदा हो जाता है कि मैनेजर जो है वो अलग अलग जॉब परफॉर्म करने के लिए कैपेबल हो जाता है। अगर किसी अर्जेंसी में किसी डिपार्टमेंट का मैनेजर अवेलेबल नहीं है या फिर उसकी डेथ हो गई है, वो छोड़ के चला गया है, तो ये वाला जो मैनेजर है वहाँ का काम आसानी से देख सकता है। ठीक है, अब मेरिट्स क्या होते हैं इसके? कि हर एक मैनेजर को अपॉर्चुनिटी मिलती है कि डिफरेंट पोस्ट पर वो काम करे। It brings department departmental stagnation to an end हर एक डिपार्टमेंट में उनको जाने का मौका मिल जाता है। इससे क्या होता है? इंटर डिपार्टमेंटल कॉपरेशन रहता है। It widens the scope of knowledge of the manager ये क्या करता है? जो नॉलेज होती है मैनेजर की, उसको बढ़ाता है। क्योंकि हर एक डिपार्टमेंट में वो अब काम करेगा अलग अलग जो भी कॉम्प्लेक्सिटीज़ होंगी उस डिपार्टमेंट में, उस डिपार्टमेंट की सारी कॉम्प्लेक्सिटीज़ को वो हैंडल भी करेगा। डीमेरिट्स जो है वो क्या है? फ़र्स्ट है manager work on each post for a short while यहाँ पर थोड़े टाइम पीरियड के लिए ही उसको पोस्ट दी जाती है तो वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाता डीप स्टडी नहीं कर पाता उन डिपार्टमेंट की प्रॉब्लम्स को। ठीक है? जैसे मान लो अगर एक दो महीने के लिए रख दिया या छः महीने के लिए रख दिया तो वो उतने टाइम पीरियड में पूरे के पूरे डिपार्टमेंट की जो एनालिसिस है वो नहीं कर पाता। Under this method many a time a manager is shifted to another place which affects which adversely affects his family life अब क्या होता है कि कई बार अगर जो मैनेजर होता है उनको अदर प्लेस में शिफ्ट कर दिया जाता है तो ये जो है उनकी फैमिली लाइफ को बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है। जैसे अब मान लो कोई यहाँ पर पंजाब में काम कर रहा था, अब उसको भेज दिया गया अचानक से कश्मीर, ठीक है? तो क्या हुआ, उसके साथ साथ उसकी फैमिली को भी जाना पड़ेगा तो यहाँ पर कहीं ना कहीं फैमिली लाइफ पर इफ़ेक्ट पड़ता है, ठीक है? फिर है असिस्टेंट टू पोजीशन। इस मेथड के अंदर जो ट्रेनी है उसको एज अ असिस्टेंट जो है अपॉइंट किया जाता है सीनियर मैनेजर के अंडर। सीनियर मैनेजर जो है उसके लिए असिस्टेंट बना देंगे और वो असिस्टेंट यानी वो जो ट्रेनी है वो क्या करेगा, जो भी काम वो कर रहा है, मैनेजर जो है सीनियर मैनेजर जो काम कर रहा है उसको देख रेख करेगा, उसकी ध्यान रखेगा कैसे काम कर रहा है, उसको सीखेगा, लर्न करेगा, ध्यान ध्यान से देखेगा और जो सीनियर मैनेजर है उसको बताएगा कि ये वाला काम कैसे करना है। और अगर कभी सीनियर मैनेजर जो है लीव पर चला जाता है या फिर छुट्टी पर छुट्टी पर तो हो गया, या फिर उसकी डेथ हो जाती है या वो रिटायर हो जाता है या कोई भी किसी भी रीज़न से या फिर वो छोड़कर ही चला जाता है ऑर्गेनाइजेशन को, तो उस केस में जो असिस्टेंट होगा वो सारा काम संभाल सके। ठीक है, यहाँ पे बोल रखा है under this plan whenever the manager goes out, चला गया या उसको सिक हो गया, बीमार हो गया या प्रोसीड्स ऑन लीव या किसी भी तरह की लीव पर चला गया, तो जो ट्रेनी है जो वहाँ पर काम कर रहा है तो वो सारा का सारा वर्क संभालेगा। ठीक है, इन फ्यूचर अगर हाईएस्ट पोस्ट वैकेंट होगी तो उसको भी इससे फिल किया जा सकता है। मेरिट्स क्या है इसके? ये एक प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है। वर्कलोड जो होता है सीनियर मैनेजर का रिड्यूस हो जाता है और ट्रेनिंग जो है मोटिवेट होता है क्योंकि उसको पता चल जाता है कि किस तरह से क्या काम करना है। डीमेरिट्स क्या है इसके? पहला डीमेरिट है possibility of favouritism is there as the training selected by the manager. इसमें जो है फेवरेटिज्म की पॉसिबिलिटी हो सकती है क्योंकि जो मैनेजर है वही ट्रेनिंग को सिलेक्ट करता है, तो यहाँ पर ये हो सकता है कि जो मैनेजर का फेवरेट पर्सन होगा वो उसको अपने असिस्टेंट रख लेगा।
सेकेंड है except the trainee no other employees motivated सिर्फ़ एक ट्रेनी ही मोटिवेट होगा और अदर एम्प्लॉयज़ को चांस ही नहीं मिलेगा प्रमोशन का, वो वहाँ पर ब्लॉक्ड हो जाएगा तो अदर एम्प्लॉयज़ मोटिवेट नहीं होंगे। क्योंकि जो ट्रेनिंग ले रहा है, जो ट्रेनी है, उसी को तो मोटिवेशन मिलेगा आगे, क्योंकि उसका प्रमोशन के जो चांस है वो कंफर्म है, लेकिन अदर एम्प्लॉयज़ के जो प्रमोशन के चांस हैं वो रुक गए हैं, ब्लॉक्ड हो गए हैं तो उनको किसी भी तरह का मोटिवेशन नहीं मिल पाता। थर्ड पॉइंट है कमिटीज़ एंड जूनियर बोर्ड्स। इस मेथड के अंदर कमिटीज़ और जूनियर बोर्ड सेटअप की जाती हैं, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, ट्रेनी को इनवाइट किया जाता है कि वो अपने जो व्यूज़ हैं, अपने जो ओपिनियंस हैं वो दें, जो भी मैनेजरियल प्रॉब्लम्स हैं उनके रिलेटेड किसी भी तरह के उनके व्यूज़ हैं, किसी भी तरह का उनका ओपिनियन है, किसी भी तरह का वो अगर बता सकते हैं कि किसी तरह कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है, क्या मेथड यूज़ किया जा सकता है, तो वो अपने जितने भी मेथड्स हैं या जितना भी उनका माइंडसेट है कि हाँ हम लोग इस तरह से कर सकते हैं, तो ट्रेनीज वहाँ पर वो चीज़ें अपनी ओपिनियंस वगैरह प्रोवाइड करते हैं। उनको पूरी की पूरी फ्रीडम होती है कि वो सजेशंस दे सकते हैं। और यहाँ पर ये बोला है they use the same to take tackle various problems, however higher authority is not bound to accept this suggestion. मान लो उन्होंने सजेशन दे दी, लेकिन हायर अथॉरिटी जो है उसको कोई भी कंपलसरी नहीं होता कि इन्होंने जो सजेशन दी है आपको वही माननी पड़ेंगी। वो अपने हिसाब से अगर उनको सजेशन ठीक लगती है तो ठीक है, नहीं तो अगर वो चाहते हैं कि मॉडिफाई करना चाहते हैं तो वो मॉडिफाई भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पे बोला है under this plan junior board is given some problems which they solve at a lower level. जो जूनियर बोर्ड्स हैं यानी जो थोड़े नीचे के बोर्ड हैं उनको क्या बोला जाता है कि कोई भी प्रॉब्लम उनको भी दी जाती है, लोअर लेवल की प्रॉब्लम्स दी जाती है, उनको बोला जाता है कि आप लोअर लेवल की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करें। तो afterwards when the board of directors take final decision it incorporates in it if needed be the opinions and suggestions of the members of junior board of the directors. अगर उनको किसी भी तरह की सजेशन चाहिए, ओपिनियन चाहिए, वो ले लेते हैं। उसके बाद लेकिन फाइनल डिसीजन किनका होता है, डायरेक्टर्स का ही होता है। उनकी सजेशन में वो मॉडिफिकेशन वगैरह करना चाहें तो वो भी कर देते हैं। Under this method members of the junior board can influence the senior board by their competence and decision making capacity capacity. This may open the gate of their promotion in future. वो क्या करते हैं, जूनियर बोर्ड जो हैं अब सीनियर मैनेजर को एक तरीके से आप कह सकते हो इनडायरेक्टली इन्फ्लुएंस करते हैं। अगर उनका डिसीजन वगैरह अच्छा होगा तो उनके लिए कहीं ना कहीं फ्यूचर में प्रमोशन के जो चांसेस होते हैं वो बढ़ जाते हैं, ठीक है। By use of this method development of second line of capable managers take place for the benefit of the organisation.
यहाँ पर जो सेकेंड लाइन मैनेजर्स होते हैं, उनको भी कहीं ना कहीं एक बेनिफिट मिल जाता है, उनकी डेवलपमेंट भी हो जाती है। सो merits क्या है इसके? पहला है approach of the trainees towards the trade widens and they are able to understand its working in a better way. यहाँ पर जो है ट्रेनी जो है, उनको ट्रेड करने का एक बड़ा मौका भी मिलता है और उनकी जो सोच है, वो भी बहुत बेटर हो जाती है और उनका अंडरस्टैंडिंग लेवल भी बेटर हो जाता है क्योंकि वो उनको प्रॉब्लम बताई जाती है तो वो प्रॉब्लम को किस तरह से अंडरस्टैंड कर रहे हैं तो वो जो वो लेवल होता है वो भी बेटर हो जाता है। किसी भी तरह की अगर आप प्रॉब्लम बताते हैं, ठीक है? Sense of responsibility develops among them उनके अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी की भावनाएँ जो होती हैं वो जागरूक होती हैं, वो डेवलप होती हैं तो वो उनके पास और उनको जो है पूरी की पूरी फ्रीडम होती है कि वो डिसीज़न ले सकते हैं और डिसीज़न जो है किनको प्रोवाइड करेंगे वो उन कमिटीज़ के सीनियर अथॉरिटी को, ठीक है? By working on the committee और junior board of directors they develop art of leadership ये जो है लीडरशिप की आर्ट कम्युनिकेशन की आर्ट और डिसीज़न मेकिंग ये जितनी भी आर्ट्स हैं या म्यूचुअल हारमोनियस रिलेशंस इन चीज़ों की जो आर्ट है ये भी डेवलप होती है। क्यों? क्योंकि इनके पास लीडरशिप क्वालिटी भी आ जाती है, वो अलग से अच्छा से डिसीज़न ले लेते हैं तो उनको लगता है कि हाँ हमारे अंदर एक लीडर बनने की कैपेबिलिटी है। तो उनके फ्यूचर में जो प्रमोशन के चांसेस हैं वो भी बढ़ जाते हैं। तो और ये क्या है, अगर मान लीजिए कि हम उनको प्रॉब्लम्स देते रहें, वो उनका सोल्यूशन हमें बताते रहें तो इससे क्या होगा, कम्युनिकेशन भी बेटर होगा। किसी भी तरह का ये नहीं होगा कि जैसे कि मान लीजिए हम लोग अगर किसी भी एम्प्लॉय को वो नहीं देते, छूट नहीं देते, फ्रीडम नहीं देते ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो वो क्या करते हैं, अगर उनको कोई छोटी सी भी बात करनी होगी तो वो बहुत ज़्यादा ना इरिटेट या हिचकिचा जाते हैं वो बात करने में, वो कम्युनिकेशन नहीं कर पाते प्रॉपरली। तो यहाँ पर ये हो जाता है कि वो कम्युनिकेशन भी आसानी से कर लेंगे और बेटर कम्युनिकेशन कर लेंगे क्योंकि उन्होंने ही डिसीजन लिया है, ठीक है। डिसीजन मेकिंग की पावर भी जो है यहाँ पर वो भी डेवलप हो जाती है। This method paves the way for taking decisions by mutual consultation. ये जो मेथड्स है ये किस वे में जाता है कि आपने म्यूचुअल कंसल्टेशन के द्वारा ही डिसीजन को लेना है। यहाँ पर जो है नॉलेज ऑफ मेंबर्स जो है, मेंबर्स की जो नॉलेज है वो भी ऐड होती है, क्योंकि यहाँ पे डिसीजन बेशक इन्होंने बता दिया, लेकिन कहीं ना कहीं जो दूसरे मेंबर्स वगैरह हैं वो भी उसको चेकआउट करते हैं। चेकआउट करने के बाद देखते हैं कि इसमें क्या पता मॉडिफिकेशन करना हो या फिर कोई अनदर डिसीजन लेना हो इन मैनेजरियल प्रॉब्लम से रिलेटेड, ठीक है। डीमेरिट्स क्या होते हैं, हर एक मेंबर को अपना जो टाइम है एक्सप्रेस करने का मिल तो जाता है। There are mutual consultants also. Every member is given time to express his opinion. तो ये क्या हो जाता है, थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है अगर कोई डिसीजन लेना हो, क्योंकि सबको अपना ओपिनियन देने का टाइम मिल जाता है और म्यूचुअल कंसल्टेशन होती है पहले। यानी अगर सौ मेंबर हैं ऑर्गेनाइजेशन में तो सौ के साथ कंसल्टेट पहले कंसल्ट करेंगे कि ये डिसीजन सही है या नहीं है। तो इस तरह से जो टाइम है उसकी वेस्टेज होती है। फिर है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है उन कमिटीज़ और बोर्ड की। यहाँ पर आप किसी एक पर्सन को ये नहीं कह सकते कि इन, इनकी गलत डिसीजन की वजह से सारा का सारा काम गलत हुआ है। पूरा एक कमिटी जो बना हुआ है तो वो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होंगे। फिर बोला है कि many a time due to difference in opinions committees fail to coordinate their activities causing harm to the interest of the organisation. क्या होता है कि उनके अलग अलग ओपिनियंस होते हैं तो कमेटी जो है उन सारे ओपिनियंस को एक तरीके से कोऑर्डिनेट नहीं कर पाती या उस कोऑर्डिनेशन को ठीक से नहीं बैठा पाती, जिसकी वजह से जो इंटरेस्ट होता है ऑर्गेनाइजेशन का वो कहीं ना कहीं हार्म हो जाता है। फोर्थ पॉइंट बोलता है कि to accept और not to accept the suggestions. यहाँ पर ये बात बोली गई है कि अब जो हायर अथॉरिटी होता है उसके ऊपर डिपेंड होता है कि सजेशंस जो उन्होंने दी हैं वो उनकी एक्सेप्ट की जाएंगी कि नहीं की जाएंगी। तो यहाँ पर एक तरीके से उनकी जो ट्रेनिंग है उनका फुल यूटिलाइजेशन नहीं हो पाता। जो ट्रेनिंग है कहीं ना कहीं ये सोचते हैं कि हमारे जो हमने डिसीजन दिया था वो ज़्यादा अच्छा था, बल्कि वो ज़्यादा जो है क्वालिटी प्रूफ होता, ज़्यादा बेटर प्रूफ होता, लेकिन फिर भी उन्होंने कोई और डिसीजन ले लिया तो वो कहीं ना कहीं मोटिवेट नहीं हो पाते और उनका जो काम है कहीं ना कहीं रुक जाता है। ठीक है, वो उस तरह से फिर डिसीजन नहीं लेते हैं एम्प्लॉयज़ भी जितने स्टार्टिंग में उन्होंने बेटर डिसीजन लेने की कोशिश की थी, तो उनकी फुल कैपेसिटी का यूज़ नहीं हो पाता। Special conferences. Training by holding special conferences is a distinct feature of the present business, uh, present day business circles. अब यहाँ पर क्या है, अलग तरीके से स्पेशल कॉन्फ्रेंस की जाती है और इन कॉन्फ्रेंस में जो ट्रेनिंग है उसको डिसीजन मेकिंग एबिलिटी जो है उनकी, उनको डेवलप किया जाता है, लीडरशिप को डेवलप किया जाता है, एफिशिएंट कॉमन, कम्युनिकेशन को डेवलप किया जाता है। और इसका जो टाइम पीरियड होता है वो होता है दो से तीन दिन का। और इस मेथड के अंदर जितने भी ट्रेनीज होते हैं, मेंबर्स होते हैं, वो एक जगह पर असेंबल होते हैं, अपनी मर्जी से असेंबल होते हैं। यहाँ पर वर्ड यूज़ किया गया है, under this method all the trainees और managers assemble at one place for deliberations, यानी अपनी मर्जी से ही होंगे, और इन दिस कॉन्फ्रेंस, इस कॉन्फ्रेंस के अंदर वन पर्सन और ऑल those assembled, या कोई एक पर्सन या जितने भी असेंबल हुए हैं वो अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस करेंगे। अब यहाँ पर जो ये लोग व्यूज़ को एक्सप्रेस करते हैं वो किसी एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम के ऊपर करते हैं। तो तीन काइंड की कॉन्फ्रेंस जो है ऑर्गेनाइज की जाती हैं। पहला होता है डायरेक्टेड कॉन्फ्रेंस, दूसरा होता है कंसल्टेटिव कॉन्फ्रेंस, तीसरा होता है problem solving conference. Directed conference वो कॉन्फ्रेंस होती है जिसके अंदर ये जो है सारे ट्रेनीज एक साथ आते हैं, उनको इनवाइट किया जाता है और डिफरेंट जो प्रॉब्लम्स होती हैं बिजनेस प्रॉब्लम्स उनको वो प्रोवाइड की जाती हैं। और इसमें जो है ट्रेनी पंद्रह से बीस के रेंज में होते हैं और ट्रेनीज जो है बहुत कम रेंज के होते हैं क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा लोगों को एक साथ इकट्ठा नहीं किया जाता। और जो ट्रेनी होते हैं, जो भी उनको प्रॉब्लम्स दी गई है, डिफरेंट प्रॉब्लम्स दी गई हैं, उनके ऊपर वो अपने व्यूज़ रखते हैं। और जो अदर ट्रेनीज होते हैं या फिर जो ट्रेनर होते हैं वो उनसे क्वेश्चन पुट करते हैं जो भी उनको सब्जेक्ट मिला था, यानी जो भी उनको टॉपिक मिला था या प्रॉब्लम मिली थी। फिर अगर वो लोग करेक्ट सॉल्यूशन बताते हैं तो ठीक है, अगर वो नहीं बता पाते तो जो ट्रेनर है वो उनको गाइड करता है कि इसका सॉल्यूशन ये था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बोला है later all try arrive to arrive at a correct solution of the problem by mutual exchange of views. कैसे एक करेक्ट करेक्ट सॉल्यूशन निकालते हैं एक दूसरे से अपने व्यूज़ को एक्सचेंज करने के बाद। On the one hand this method reveals the knowledge of the trainee and on the other he adds to the knowledge by listening to the suggestion of the trainer and other trainee colleges. यानी उनकी नॉलेज एक तो बढ़ती है क्योंकि वो अपने आप से डिसीजन ले रहे हैं, अपने आप से उन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन बता रहे हैं। और दूसरा कौन बताता है? ट्रेनर। अगर कहीं वो गलत हैं तो ट्रेनर भी कहीं ना कहीं सजेशंस प्रोवाइड कराता है और उनका जो करेक्टिव एक्शन होता है उनको वो बताता है, ठीक है। और जो यहाँ पर कॉन्फ्रेंस जब बैठाई जाती है तो उनकी सिटिंग अरेंजमेंट इस तरह से होती है कि जितने भी पार्टिसिपेंट्स वहाँ पर बैठे हैं वो अपने जो व्यूज़ हैं वो इंडिपेंडेंटली बता सकें, ठीक है, एक्सचेंज कर सकें। नेक्स्ट बोला है कंसल्टेटिव कॉन्फ्रेंस। ये जो कॉन्फ्रेंस होती है जनरली मैनेजर्स के द्वारा ऑर्गेनाइज की जाती हैं और इसमें क्या होता है, under it managers listen to the views of those person to find a solution to a particular problem. यहाँ पर भी पर्टिकुलर कोई प्रॉब्लम दी जाती है और उस पर भी उनका सॉल्यूशन निकालने को कहा जाता है। इसका एम मेन ये होता है कि सॉल्यूशन भी निकल जाए और कंसल्टेशन भी हो जाए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो भी ओपिनियंस दिए जाएंगे या व्यूज़ दिए जाएंगे पार्टिसिपेंट्स के द्वारा, तो मैनेजर या मैनेजमेंट का डिसीजन होता है या उनके ऊपर डिपेंड होता है कि वो ही उनको एक्सेप्ट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। इन तरह की कॉन्फ्रेंस जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलर है बिजनेस में।
आज के टाइम पर। और इन कॉन्फ्रेंसेस से इंस्पायर होकर जो बिजनेसमैन है, वो एडवाइज़र्स जो होते हैं, उनको अपॉइंट करते हैं आजकल के टाइम में कि वो एडवाइस कर सकें। क्योंकि यहाँ पर कंसल्ट अब किससे ले रहे हैं? पार्टिसिपेंट से, वो ट्रेनर ट्रेनिंग हो गए। वो अब ऐसे पर्सन हो गए जो अब जो भी प्रॉब्लम्स उनके सामने आएगी मैनेजमेंट से रिलेटेड तो वो बता सकते हैं बिजनेस प्रॉब्लम्स बता सकते हैं तो वो क्या बन जाते हैं एक तरीके से एडवाइज़र बन जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन के, ठीक है? नेक्स्ट है problem solving conference. Problem solving conference ये भी प्रॉब्लम से रिलेटेड है, लेकिन यहाँ पर किसी भी तरह से कंसल्टेंट नहीं होते हैं और ना ही किसी तरह का डिसीजन मेकर का कोई रोल होता है। यहाँ पर क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ ये देखते हैं कि हमें उसका डिसीजन कैसे लेना है, ठीक है। यहाँ पर किसी भी तरह का कोई ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, यहाँ पर भी उसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, यहाँ पर इंडिविजुअल का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं होता, ठीक है। फिर इसके बाद आते हैं कि यहाँ पर जो है डिसीजन जो है वोटिंग के द्वारा लिया जाता है। एक second, finally the problem is solve with the conference of all. Many time when unanimity is lacking decision is taken by voting. कहीं पर ऐसा हो जाता है कि अगर कोई ऐसा डिसीजन है जो कि समझ नहीं आ रहा, सबके जो सुझाव हैं बहुत अच्छे लग रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है हाँ सबके सुझाव सही हैं, तो इस केस में वोटिंग का सहारा लिया जाता है, ठीक है। उसके बाद मेरिट्स क्या है इसके, बेस्ट ऑल्टरनेटिव मिल जाता है सॉल्यूशन, मतलब बेस्ट सॉल्यूशन मिल जाता है उन प्रॉब्लम्स का। उसके बाद सेकंड बोला है कि जो मेंबर्स हैं उनको अपॉर्चुनिटी मिल जाती है डिफरेंट पीपल के साथ मिलने की और उनकी जो नॉलेज है उसमें कहीं ना कहीं एडिशन वगैरह डालने की, क्योंकि उनकी भी देखो जो मैनेजर्स हैं वो मिले हैं उनके साथ दूसरे पार्टिसिपेंट्स के साथ, उन्होंने अपने व्यूज़ दिए, तो मैनेजर का भी तो जो दिमाग है वो भी तो अच्छा एक रिस्पॉन्स करेगा, उनके भी तो डिफरेंट व्यूज़ होंगे, तो वो डिफरेंट व्यूज़ से एक अच्छा सा एक आइडिया क्रिएट कर सकता है। Different views are aired at one place, different views एक ही जगह पर आ जाते हैं। डीमेरिट्स, बहुत ज़्यादा टाइम और मनी लग जाता है इन कॉन्फ्रेंसेस को हेल्ड करने में, और इन कॉन्फ्रेंस कॉल पर high degree of organisation skill की ज़रूरत होती है जो कि यहाँ पर नहीं हो पाती, ठीक है, एक्चुअल में नहीं हो पाती। एक्चुअल में आप इस तरह से कोऑर्डिनेशन ढंग से भी नहीं बिठा सकते हो, कॉन्फ्रेंस कॉल्स को ढंग से ऑर्गेनाइज नहीं करा सकते हो at the part of the management. Any laxity laxity in it proves counter productive. अगर किसी भी तरह की जो लापरवाही है वो रह गई तो जो आंसर है या जो सॉल्यूशन है वो प्रोडक्टिव नहीं होगा। अब नेक्स्ट जो ये पार्ट्स हैं इन बास्केट ट्रेनिंग मेथड से लेकर ये वाले जो पार्ट्स हैं हम करेंगे इसकी नेक्स्ट वीडियो में। आज हम करेंगे यहीं तक का ही टॉपिक, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.